प्रक्रति ने हिमांचल को कल कल करते नदी नालों से नवाजा है। धागुरू की यूवा अभे ने अश्वनी खड़ कितनी साफ है इसका वीडियो फ्येश्वुक पर अप्लोड किया है वीडियो में सैंक्रूंट टन कच्रा अश्वनी खड़ में बहता हुआ साफ दिक रहा है जिसमें अश्वनी खड़ पॉलोथीन प्लास्टिक की बोतलों और कच्रे से लवरेज दिखाई दे रही है जिसे देखकर ऐसा पतीत होता है कि मानो सोलन में कच्रे की नदी बह रही है। इस पर कड़ा संग्यान लेना चाहिए था इस मामले की जाच करवानी चाहिए थी लेकिन वह इस वीडियो को ही फेक बताकर ही इतिश्री कर रहा है ऐसे में लोगों की स्वास्ते पर इसका क्या असर पड़ेगा इसका अंदाजा आप खुद लगा सकते हैं जब जिला इने को मिलता है जब नदी उफान पर होती है उसने बताया कि जब यह वीडियो फिल्माया गया तो ना केवल बह बलकि काफी संख्या में लोग भी वहां माजुद थे अभे ने एक और वीडियो भी सांजा किया है जिसमें उसने यह साबित कर दिया है कि यह वीडियो अश् है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि सोलनवासियों का स्वास्थे कितना सुरक्षित होगा इसलिए जिला परशाशन और परदूशन विभाव को चाहिए कि वह मौके का मौाइना करें और जो भी व्यक्ति इसका जिम्मेबार है उस पर सक्त कारवाही अमल में लाई जाए यह जो वीडियो है यह वीडियो मैंने 2 जुलाए 2018 को बनाया और यह वीडियो के बनते ही जैसे सोशल मीडिया पर गया लोगों ने इसे फेक बताया लेकिन मैं अब इसकी सत्य जानकारी देना चाहता हूं कि यह वीडियो फेक नहीं है ऐसा सची में घटना घटी है और यह सोलन में घटी है जहां से सोलन को पानी लिफ्ट होता है वीडियो मेरा फेस्बुक और सोशल मीडिया पर डालने का सिर्फ एक कारण था कि लोग जाग रूख हो हैं लोगों को पता चले कि ऐसी सी चीज़े हो रही हैं सोलन एक अच्छी जंसंक्या अबादी वाला शेत्र है और यहां से इसी अशनी खड़ से पानी लिफ्ट होता है और यहां पर ऐसी सी चीज़े रेगुलर हो रही हैं जून में ऐसा सा एक तत्थ हुआ और अब एक जुलाए में हमारे सामने दूसरा आया जिसको हम रिकॉर्ड करके लोगों तक पहुंचा रहे हैं तो जो भोल रह हैं इनको कि यह फेक हैं वो सिर्फ शायद परदा कर रहे हैं सचाई से और इसमें में और भी ऐसे सी चीज़ें हैं जो इसको सच साबित करें